ॐ उपह्वरे गिरीणां संगमे च नदीनां धिया विप्रो अजायत। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान नोएडा में आपका स्वागत है। आज उच्चतर माध्यमिक कक्षा के पाठ्यक्रम में संस्कृत साहित्य इस पाठ्यक्रम के नवम पाठ को आज हम समझने जा रहे हैं। अत्र शिवराज विजय नामकं काव्यं वर्तते। तत्र प्रथमः भागः अर्थात् प्रथमः तत्र उपक्रमः वर्तते वटुसंवादरूपः, स एव वयम् अद्य पठिष्यामः। नवम पाठ के रूप में निर्धारित शिवराज विजय के वटु संवाद को आज हम समझेंगे। वटु संवाद शिवराज विजय का अन्यतम संवाद है। इससे पूर्व हम शिवराज विजय इस महाकाव्य को जाने, तत्पूर्व हम इसके प्रणेता आचार्य अंबिकादत्त व्यास जी के बारे में लघु परिचय प्राप्त करते हैं। आचार्य अंबिकादत्त व्यास आपका जन्मस्थान धूला नामक ग्राम में हुआ था। यह ग्राम जयपुर नगर के राजस्थान में स्थित जयपुर नगर में यह ग्राम है, जो कि लगभग 20 किलोमीटर दूर जयपुर से स्थित है। इस ग्राम में आपका जन्म वैक्रमाब्द 1915 इस वर्ष में हुआ है। तदनुसार अठारह ख्रिस्ताब्द में आपका जन्म हुआ है और आपका वैकुंठ गमन 1900 ख्रिस्ताब्द में हुआ है। आपकी प्रारंभिक शिक्षा एवं अन्यतम शिक्षाएँ सभी आपकी वाराणसी से आपने प्राप्त की है। आपको काशी में ही निवासरत रहकर साहित्याचार्य की उपाधि भी प्राप्त हुई है। पौराणिक काल के आचार्य व्यास, जिनका भारतीय संस्कृत साहित्य को अमूल्य योगदान है, अतुलनीय योगदान है, उन्हीं के समान आपको भी पौराणिक व्यास के समान ही साक्षात उनके धृतावतार के रूप में, आधुनिक व्यास के रूप में स्वीकार किया गया है। आपकी कर्मभूमि बिहार प्रांत का मधुबनी, भागलपुर इत्यादि विभिन्न मंडल रहे हैं, विभिन्न स्थान रहे हैं, जहाँ पर आपने अध्ययन और अध्यापन कार्य किया है। आचार्य की प्रसिद्ध कृतियाँ रही है, जिनमें हम गणेश शतकम, यत कथा कुसुमम, सामवत नाटकम इत्यादि लगभग 27 कृतियाँ आचार्य की संस्कृत में हैं और संस्कृतेतर हिंदी आदि भाषाओं में भी आचार्य की अनेक कृतियाँ उपलब्ध है। आचार्य का अमूल्य योगदान संस्कृत और हिंदी भाषा में रहा है। भारतीय आधुनिक संस्कृत साहित्य में आपका योगदान अमूल्य रहा है। आपको आधुनिक संस्कृत साहित्य के प्रणेता के रूप में, प्रारंभिक उपकर्ता के रूप में स्वीकार किया गया है। अधुना वयं जानीमः काव्यपरिचयः। काव्येषु किं भवति? काव्यं नाम कवेः कर्म भाव वा। कविः स्वकीयम् आत्मानम् अभिव्यक्तिं प्रस्तौति काव्येषु। काव्यस्य यदि वयं भेदान् विचर्चामः तर्हि तत्र भेदद्वयम् उपस्थीयते। तेषु अन्यतमः गद्यकाव्यं। गद्यकाव्ये वयं पश्यामः गद्यकाव्येषु अन्यतमः भेदः वर्तते आख्यायिका। यह आख्यायिका भेद ही शिवराज विजय इस महाकाव्य का है। शिवराज विजय इस काव्य को आधुनिक संस्कृत साहित्य का उपन्यास माना जाता है। ऐतिहासिक उपन्यास होने का गौरव प्राप्त है। अगर इसके विषय वस्तु की बात अगर हम करना चाहे तो इसमें इस संपूर्ण उपन्यास में, इस संपूर्ण काव्य में जो कथा वस्तु है वह ऐतिहासिक कथा वस्तु है। इसमें यद्यपि कवि की कल्पना प्रसूति हमें प्राप्त होती है, दृष्टिगोचर होती है, तथापि जो ऐतिहासिक तथ्य हैं उनसे किसी भी प्रकार से कोई छेड़खानी नहीं की गई है। यही इस आचार्य की महती परिचर्या रही है, यही इस आचार्य की महती सेवा रही है, जिन्होंने महाराज शिवाजी के चरित्र को उपस्थापित करने का प्रयास किया है, वह भी बिना किसी छेड़खानी के, बिना किसी भी प्रकार के अपनी कल्पना प्रसूति से काव्य की महत्ता या छत्रपति शिवाजी महाराज की महत्ता को कहीं पर भी न्यूनतम करने का प्रयास नहीं किया गया, न ही उसमें अन्यथा आक्षेप करने का प्रयास किया है, कुछ भी चमत्कृत या चाकचिक्यता उसमें प्रस्तुत करने का प्रयास नहीं किया है। आचार्य ने सर्वदा यह दृष्टिबोध रखा है कि वर्तमान समय में जिस समय वह काव्य लिखा जा रहा था उस समय की प्रासंगिकता के अनुसार भारतीय जनमानस में छत्रपति शिवाजी महाराज के चरित्र से वह ऊर्जा आए, वह सामर्थ्य आए, वह शक्ति आए, जिससे कि वह राष्ट्र के प्रति कर्तव्यबद्ध होकर हमारे राष्ट्र को इस गुलामी के, इस पारतंत्र की बेड़ियों से परे करके स्वतंत्रता के परम पुनीत पर्व की ओर प्रस्तुत कर सके। आचार्य का यह उपक्रम निश्चित ही उनकी कृति के माध्यम से दृष्टिगोचर होता है। उनकी आचार्य की यह महती विहंगम दृष्टि रही है जिसने परवर्ती काल में न केवल उस समय के शताधिक वीरों को, शताधिक स्वतंत्र सेनानियों को प्रेरित किया है, अपितु भारतीय जनमानस में जो नवचेतना का संचार किया था उसी ने उसी चेतना ने, उसी संचार ने हमें स्वतंत्रता की ओर अग्रसर किया था। आइए इसके मुख्यतम बिंदुओं को समझने का प्रयास करते हैं। इसमें मुख्य रूप से मुग़ल शासन का वर्णन है और उस मुग़ल शासन को परिष्कृत, उस मुग़ल शासन को सर्वथा नष्ट करने के प्रयासरत छत्रपति शिवाजी महाराज की ऐतिहासिक कथा है। यह संपूर्ण गद्य काव्य तीन विरामों में विभक्त है और प्रत्येक विराम में चार चार निश्वास अर्थात द्वादश निश्वास से यह संपूर्ण काव्य पूर्णता को प्राप्त होता है। यद्यपि यह कथा, जैसा कि मैं आपको पूर्व बता चुका हूँ कि यद्यपि यह कथा ऐतिहासिक ही है, तथापि इसमें कवि की कल्पना प्रसूति आपको प्राप्त होती है, दृष्टिगोचर होती है। इस काव्य के नायक के रूप में महाराज शिववीर हमें प्राप्त होते हैं, जिन्हें वर्तमान समय में छत्रपति शिवाजी महाराज कहा जाता है, और प्रतिनायक के रूप में यवन शासक औरंगजेब हमें दिखाई देते हैं, जिन्हें हिंदी भाषा में औरंगजेब हम कहते हैं। विशेष अगर इस काव्य के बारे में सामान्यतया कहा जाए तो यह काव्य वीर रस प्रधान है। इसमें भारतीय संस्कृत साहित्य को अगर हम देखते हैं तो प्रायशः हमें वीर रस की प्रधानता न्यूनातिन्यून दृष्टिगोचर होती है, लेकिन कवि की उस समय की जो मांग थी, उस समय की जो आवश्यकता थी, उसकी पूर्ति हेतु आचार्य ने इस संपूर्ण काव्य को वीर रस प्रधान बनाया है। श्रृंगार, हास्य, करुणादि रसों की भी हमें वहाँ पर अनुभूति होती है। वहाँ पर हमें श्रृंगार, करुण, हास्य इत्यादि अनेक रस, सभी नवरस हमें वहाँ प्राप्त होते हैं और तदनुकूल ही, यानी उन रसों के अनुकूल ही हमें वह वर्णन के अनुकूल ही हमें वहाँ रसों की अनुभूति होती है और रसों के अनुसार ही वहाँ भाषा का भी प्रयोग किया गया है। इस काव्य की भाषा की यदि हम चर्चा करें तो यह अतीव सरला और भावानुकूल भाषा है। यद्यपि यत्र तत्र हमें अलंकारों का भी प्रयोग होता है, अलंकारिक चाकचिक्य भी क्वचित क्वचित दृष्टिगोचर होता है, तथापि संपूर्ण काव्य की भाषा को यदि हम देखें, यदि हम दृष्टिपात करें तो यह भाषा नितराम महाभाष्य के समान जनमानस की सहज बोधिनी भाषा है। यदि गद्य काव्य के इतिहास को हम देखें, जिसमें बाणभट्ट है, जिसमें दंडी है, जिसमें सुबंधु है, जो कि अपनी अनेक विशेषताओं के लिए प्रसिद्ध है, यथा सुबंधु की वासवदत्ता, जो प्रत्यक प्रत्यक्षर श्लेष के लिए प्रसिद्ध है, यानी प्रत्येक अक्षर पर वहाँ श्लेष अलंकार हमें मिलता है। श्लेष अलंकार हम सभी जानते हैं, श्लेष अलंकार में एक ही शब्द के दो दो अर्थ हमें प्राप्त होते हैं।
लेकिन आचार्य ने जब यह महाकाव्य, इस महाकाव्य की रचना की तो इस रचना में उन्होंने यह ध्यान रखा कि भाषा कैसी हो, भाषा सरल हो, भाषा भावानुकूल हो, भाषा बिना किसी प्रयास के अनायास ही हृदयंगम हो सके, सरल सुबोधा हो, इसका प्रयास किया है। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और इस महाकाव्य के प्रारंभिक अंश को समझने का प्रयास करते हैं। मंगलाचरणम। तत्र प्रथमं मंगलाचरणं वर्तते विष्णोर्माया भगवती यया सम्मोहितं जगत्। यह मंगलाचरण भागवत महापुराण से लिया गया है, जिसका सरल अर्थ है कि संपूर्ण जगत में विद्यमान भगवान विष्णु की माया शक्ति, माया उस अविद्या रूपी शक्ति को कहा गया है जो कि इस समस्त संसार की संवाहिका है। वही इस संसार को नियमित करती है, अर्थात नियमन और संकोच विस्तार की सभी संभावनाएं इसी शक्ति में निहित है। इसे ही भगवती कहा है, अर्थात यह शक्ति कैसी है? भगवती है, भग जिसमें विद्यमान है। भग का अर्थ आचार्यों ने ऐश्वर्यादि षड्गुण संपन्नता कहा है, जिसका अर्थ करते हुए कहते हैं ऐश्वर्यस्य समग्रस्य ज्ञानस्य धर्मस्य यशसः श्रियः ज्ञान वैराग्ययोश्चैव षण्णाम भग इतीरिणा। इन छह चीज़ों को भारतीय साहित्य में, भारतीय संस्कृति में भग कहा गया है। तो इन छह गुणों से जो परिपूर्ण है उसे ही भग कहा है। और भगः अस्य अस्तीति भगवान या भगः अस्य अस्तीति भगवान, उसी का स्त्रीलिंग में बोध कराने पर भगवती यह पद बनता है। तो यह जो माया शक्ति है वह कैसी है? भगवती है। ऐश्वर्यादि सभी छह गुणों से वह परिपूर्ण है। इसीलिए ऐसी शक्ति जिसमें सभी संसार की सर्वगुणोपेतता विद्यमान है, उस शक्ति से ही यह जगत सम्मोहित है। अर्थात उस शक्ति से ही यह जगत, चराचर जगत सम्मोहित है, वशीकृत है, आकर्षित है। आगे हम द्वितीय मंगलाचरण की ओर बढ़ते हैं। हमने पहला मंगलाचरण देखा जो कि विष्णु और इस पद से प्रारंभ होता है, जो कि हमें देवता नमस्कारात्मक दृष्टिगोचर होता है। द्वितीय मंगलाचरण हम जो देख रहे हैं यह वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण है। द्वितीय मंगलाचरण में कहते हैं हिंस्रः स्वपापेन विहिंसितः खलः साधु समत्वेन भयाद विमुच्यते। यह भी भागवत से ही लिया गया है। सरलार्थ करते हुए कहते हैं कि हिंस्रः, हिंसा ही स्वभाव है जिनका, हिंसनशीलाः जनाः स्वपापेन, अपने निजकृत पापों से, निजकृत अधम कृत्यों से विहिंसितः, स्वयं ही विहिंसिता यानी नाश को प्राप्त होते हैं, मारे जाते हैं। खलः ऐसे दुर्जन व्यक्ति, हिंस्रः खलः दुर्जन व्यक्ति, हिंसनशीलाः दुर्जनाः स्वकीयेन पापकर्मणा नाशं गताः। यथा रावणादयः राक्षसाः स्वकुकृत्यवशादेव नाशं गताः, तद्वित तद्विपरीतं ये सत्कर्मणि निरताः साधवाः सन्ति ते समत्वबुद्धिवशात् रागद्वेषविरहितत्वात् मुक्ता भवन्ति, अर्थात ते भयम् अपहाय सुखिनो भवन्ति। यदि हम इसे सामान्य रूप में समझने का प्रयास करें तो कवि कह रहे हैं कि जो दुष्ट जन है, जो दुर्जन है, वे अपने पाप के माध्यम से, अपने निजकृत पापों से, अपने कुकर्मों से, अपने दुष्कृत्यों से स्वयं ही मारे जाते हैं, स्वयं ही नष्ट हो जाते हैं, स्वयं ही विनाश को प्राप्त होते हैं। परंतु इसके विपरीत जो साधु है, जो सज्जन है, जो सत्कर्म में निरत है, वे सभी सज्जन लोग समत्वेन, समत्व बुद्धि के कारण। समत्व क्या होता है? राग द्वेष विरहितता। श्रीमद् भगवद गीता में समत्व को कहा गया है, योग को ही समत्व का लक्षण माना गया है। अर्थात योग क्या है? तो वह समत्व है। सुख और दुख में समान बुद्धि रखना, राग और द्वेष से विरहित होना ही समत्व है। यदि इस प्रकार की भावना जिसमें रहती है, वह व्यक्ति साधु कहलाता है, वह व्यक्ति सज्जन कहलाता है, वह व्यक्ति इस संसार का, इस लोक का उत्कृष्ट व्यक्ति कहलाता है। तो वह क्या होता है? समत्व के कारण इस पुण्य और पाप आदि से अपने आप को, स्वयं को संरक्षित करने वाली मानसिकता के कारण भयाद, भयवशात कि जो निषिद्ध कर्म है, यानी पाप आदि कर्म है, विकृत कर्म है, दुष्कृत कर्म है, उनसे बचने के प्रयास से, उनसे भय यानी उनसे बचना और स्वयं को संरक्षित करना, इस बुद्धि से और सत्कर्म में प्रेरित करना, स्वयं को करना, इस बुद्धि से स्वयं ही विमुच्यन्ते, अर्थात वे स्वयं ही विमुक्त हो जाते हैं सज्जन लोग। तो इस प्रकार इन दो मंगलाचरणों के माध्यम से कवि ने अपने ग्रंथ का आरंभ किया है। ग्रंथ के प्रारंभ में दोनों ही मंगलाचरण हमें इस ओर इंगित करते हैं। भारतीय परंपरा रही है हमारी, जहाँ हम प्रत्येक कर्म को प्रारंभ करने से पूर्व मंगल आचरण अवश्य करते हैं, क्योंकि मंगल के बिना कोई भी कार्य पूर्णता को प्राप्त नहीं हो सकता। इसीलिए कहा गया है कि समाप्ति कामो मंगलम आचरेत, अर्थात जो समाप्ति की कामना करता है, जो समाप्ति की इच्छा रखता है, वह निश्चित ही मंगल का आचरण करे। इसलिए मंगलाचरण की उपयोगिता के बारे में यदि हमें समझना है तो हम इन मुख्य बिंदुओं के माध्यम से समझ सकते हैं कि पहली आवश्यकता क्या है मंगलाचरण की, वह है विघ्न विघात। विघ्न विघाताय मंगलम आचरते, अर्थात जो भी हमारे कार्यों में विघ्न है, बाधाएं हैं, उन सबसे हम बच सके, उन सबको हम नष्ट कर सके, इस भावना से भी मंगलाचरण किया जाता है। दूसरा है इष्ट सिद्ध्यर्थम। इष्ट सिद्धि यानी निज इच्छाओं की पूर्ति के लिए, इष्ट यानी जो ईप्सित है, अभीप्सित है, उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए भी मंगलाचरण किया जाता है। आचार्य कालिदास कवि परंपरा के श्रेष्ठ, जब अपने ग्रंथ कुसुम कुमार संभव में भी वे मंगलाचरण की ओर हमें प्रवृत्त करते हैं, वे शिव के स्तुति के माध्यम से इस संसार को मंगलाचरण की आवश्यकताओं से परिचित कराते हैं। और तीसरा कारण है परंपरा संवाह। हमारी भारतीय संस्कृति में यह सर्वदा परंपरा रही है कि हम कोई भी कार्य प्रारंभ करते हैं उससे पूर्व मंगल का आचरण जरूर करते हैं। इसीलिए कहा है मंगलादीनि मंगल मध्यानि मंगलांतानि च शास्त्राणि प्रथन्ते, महाभाष्यकार का यह कथन है। अब आगे बात करते हैं मंगलाचरण के भेदों की। तो शास्त्रों में मंगलाचरण के तीन भेद कहे गए हैं, आशीर्वादात्मक, नमस्कारात्मक और वस्तु निर्देशात्मक। आशीर्नमस्क्रिया वस्तु निर्देशो वापि तन्मुखम, काव्यादर्श में आचार्य दंडी ने यह कहा है। तो हमारे जो दोनों मंगलाचरण रहे हैं, जिसमें पहला मंगलाचरण विष्णु और माया भगवती यया सम्मोहितम जगत, यह नमस्कारात्मक मंगलाचरण है। सर्वप्रथम भगवान विष्णु का वह जो कि चराचर जगत में व्याप्त है, उनका नाम संकीर्तन के साथ उनके प्रति नमस्क्रिया का भाव प्रस्तुत किया गया है। और दूसरा जो मंगलाचरण है वह हमारा वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण रहा है, जिसमें यह बताया गया है कि जिस प्रकार दुष्ट लोग, दुर्जन लोग स्वयं के पाप कर्म के माध्यम से नष्ट हो जाते हैं और जो साधु लोग हैं, जो सज्जन लोग हैं, वे विमुच्यते अर्थात बंधन से मुक्त होते हैं। इसी प्रकार इस काव्य के जो नायक हैं वे इस पाप कर्म से अपने आप को व्यतिरिक्त रखते हुए, यानी इससे परे रखते हुए, इससे पृथक रखते हुए मुक्तता को प्राप्त होते हैं, यानी बंधन से छूट जाते हैं। और जो प्रतिनायक है वे अपने निजकृत पापों की वजह से नष्ट हो जाते हैं। इस वस्तु निर्देश की ओर आचार्य हमें निर्देशित कर रहे हैं। इस प्रकार इन दोनों ही प्रकार के मंगलाचरणों का आचार्य ने अपने ग्रंथ में प्रयोग किया है।
आगे इस मंगलाचरण में जिन शब्दों का प्रयोग किया है उनके सामान्य अर्थों को हम जानते हैं। यह विष्णु शब्द आया था जिसका अर्थ था वेवेष्टि व्याप्नोति चराचरम जगदिति विष्णु, अर्थात संपूर्ण संसार में इस चराचर जगत में चर अचर रूप इस संपूर्ण संसार में जो व्याप्त है वह विष्णु है। उनका ही नाम संकीर्तन करके हमारा मंगलाचरण प्रारंभ होता है, ग्रंथ का आरंभ होता है। इसके बाद हमने देखा कि भग शब्द का प्रयोग किया गया था, भगवती माया के लिए भगवती शब्द प्रयोग किया था, जिसके छह अर्थ यहाँ बताए गए थे, ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्रेय, ज्ञान और वैराग्य। ये छह अर्थ भग शब्द के बताए गए हैं। इसके बाद माया, माया वेदांत दर्शन में आप जानते हैं ब्रह्म की अविद्या मूला शक्ति के लिए प्रयोग किया गया है ये शब्द, और इसे ही समस्त संसार की प्रवृत्ति और निवृत्ति के लिए सर्वथा ब्रह्म की शक्ति के रूप में स्वीकार किया गया है। समत्व के अर्थ की भी हमने चर्चा की, जिसमें सिद्ध सिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वम योग मुच्यते श्रीमद् भगवद गीता में इसे बतलाया गया है। अब आइए हम ग्रंथ को प्रारंभ करते हैं। ग्रंथारंभ में आचार्य ने भारतीय परंपरा के संवाह को अनुकूल रखते हुए, यानी भारतीय परंपरा में जिसे सर्वथा बल दिया गया है, ऐसे भगवान भास्कर के वर्णन से ग्रंथ का आरंभ किया गया है। तो आइए मूल पाठ को हम एक बार पढ़ते हैं। अरुण एष प्रकाशः पूर्वस्यां मरीचिमालिनः एष भगवान मणि आकाशमंडलस्य चक्रवर्ती खेचरचक्रस्य कुंडलम आखंडलदिशः दीपको ब्रह्मांड भांडस्य प्रेयान पुंडरीकपटलस्य शोकविमोकः कोकलोकस्य अवलंबो रोलंबकदम्बस्य सूत्रधारः सर्वव्यवहारस्य इनश्च दिनस्य अयमेव अहोरात्रं जनयति अयमेव वत्सरं द्वादशसु भागेषु विभनक्ति अयमेव कारणं षण्णां ऋतूनाम्। इसके सामान्य सरलार्थ को समझते हैं। महाकवि ने जब इस ग्रंथ का प्रारंभ किया, उन्होंने इस ग्रंथ को आरंभ किया भगवान भास्कर के वर्णन से। वे कहते हैं अरुण एष प्रकाशः, अर्थात यह जो पूर्व दृश्यमान सामने हमें दिखाई दे रहा है यह अरुण प्रकाश क्या है? पूर्वस्याम मरीचि मालिनः, पूर्व दिशा में विद्यमान मरीचि मालिनः अर्थात भगवान भास्कर का यह अरुण रक्तिम लोहित प्रकाश हमें पूर्व दृश्यमान हो रहा है, दिख रहा है। यह भगवान भास्कर, एष भगवान मणि ही, ये भगवान क्या है? मणि है। किसके? आकाश मंडलस्य, इस संपूर्ण गगन मंडल के वे मणि सदृश है, मुक्ता मणि के समान विराजमान है। चक्रवर्ती खेचर चक्रस्य, चक्रवर्ती चक्रवर्ती कहते हैं, हम जैसे हम साहित्य में सर्वत्र प्रयोग देखते हैं, चक्रवर्ती कहते हैं नृप यानी राजा को। वे सार्वभौम राजा है भगवान भास्कर। किसके? खेचर चक्रस्य। खे चरंतीति खेचराः, ख का अर्थ है आकाश। आकाश में विचरण करने वाले, आकाश में चरण करने वाले कौन है? तारा समूह। उनके चक्र यानी उनके समुदाय के क्या है वे? चक्रवर्ती सम्राट है भगवान भास्कर। कुंडलम, कुंडल यानी जो कान में हम पहनते हैं उसे, उस स्वर्णाभूषण को कहते हैं कुंडल। वे कुंडल के समान है। आखंडल दिशः, आखंडल अर्थात देवराज इंद्र, देवराज इंद्र की दिशा के वे कुंडल के समान है। देवराज इंद्र की दिशा मानी गई है पूर्व। यद्यपि भगवान भास्कर की भी दिशा मानी गई है, तथापि वास्तुशास्त्र के अनुसार इंद्र को ही पूर्व दिशा का स्वामी माना गया है। चारों दिशाओं के भिन्न भिन्न स्वामी यहाँ पर स्वीकार किए गए हैं। दीपकः ब्रह्मांड भांडस्य, इस ब्रह्मांड रूपी भांड यानी पात्र के ब्रह्मांड रूपी इस समस्त संसार के वे दीपक के समान है। दीपक जिस प्रकार स्वयं प्रज्वलित होकर समस्त संसार को आलोकित करता है, समस्त संसार को प्रकाशित करता है, इसी प्रकार ये भगवान भास्कर इस समस्त ब्रह्मांड के भांड सदृश है। समस्त ब्रह्मांड के, इस समस्त संसार रूपी भांड के, समस्त संसार रूपी पात्र के वे प्रकाशक है, तेजस स्वरूप है। प्रेयान पुंडरीक पटरस्य, प्रेयान अत्यंत प्रिय, किसके? पुंडरीक पटलस्य। पुंडरीक अर्थात कमल और पटल अर्थात समुदाय। श्वेत कमल के समुदाय के वे क्या है? अत्यंत प्रिय है, क्योंकि जब भगवान भास्कर पूर्व दिशा में उदित होते हैं तब उनकी चेतना से, तब उनकी ऊर्जा से, तब उनके प्रकाश से यह समस्त संसार आलोकित होकर ऊर्जा को प्राप्त करता है। और यह पुंडरीक पटल यानी यह श्वेत कमलों का पटल भी उनकी ऊर्जा से देदीप्यमान होकर स्वयं को विकसित कर इस संसार को अपनी सुरभि से, समस्त संसार को अपनी सुंदरता से मनमोहित करता है, आकर्षित करता है। और शोक विमोकः कोकलोकस्य, यह भगवान भास्कर क्या है? शोक विमोकः, शोक अर्थात दुख के विमोकः अर्थात उन्हें पृथक करने वाले, शोक से दुख से हमें पृथक करने वाले दुखहर्ता के रूप में है। किसके? कोकलोकस्य। कोक अर्थात चक्रवाक, चक, जिसे सामान्य भाषा में चकवा चकवी कहा जाता है, उनके कोकलोकस्य, कोक समुदाय के, चक्रवाक समुदाय के वे शोक विमोक है, उनके दुखहर्ता है। किस प्रकार है? तो हम देखते हैं कि कोख अर्थात चकवा चकवी यह जो पक्षी है, रात्रि में वे पृथक पृथक होते हैं, रात्रि के समय वे एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, रात्रि में वे एक दूसरे से वियुक्त हो जाते हैं और उस वियोग के दुख को रात्रि भर वे सहन करते हैं। लेकिन जैसे ही आकाश मंडल में भगवान भास्कर का उदय होता है, उसके साथ ही वे दोनों पुनः एक दूसरे से मिल लेते हैं, पुनः उनका मिलन हो जाता है। इस प्रकार उनके वियोग रूपी दुख को हरने वाले हैं भगवान भास्कर। आगे कहते हैं कवि कि अवलंबो रोलंब कदम्बस्य, यह अवलंब है, आधार है, आश्रय है। रोलंब कदम्बस्य, रोलंब अर्थात भ्रमर, भ्रमर समुदाय के, भ्रमर समूह के वे अवलंब है, आश्रय है। क्योंकि जब भगवान भास्कर उदित होते हैं, उसके साथ ही साथ जब पुष्प विकसित होते हैं तो यह भ्रमर उन पुष्पों से पराग ग्रहण करने हेतु प्रवर्तित होते हैं और जब वे पुष्प विकसित होंगे तभी वे पराग ग्रहण कर सकेंगे। इसीलिए और वे विकसित तभी हो सकेंगे जब भगवान भास्कर उदित होंगे। इसीलिए कहा है कि अवलंब, वे भगवान भास्कर क्या है, आधार है, आश्रय है इस भ्रमर समुदाय के। आगे कहते हैं सूत्रधारः सर्व व्यवहारस्य, सर्व व्यवहारस्य सभी प्रकार के व्यवहारों के, यानी सांसारिक जितने भी व्यवहार हैं, जितने भी प्रकार के कामकाज हैं, जितने भी प्रकार की व्यवस्थाएं हैं, उन सभी व्यवस्थाओं के क्या है, सूत्रधार है, नियामक है, व्यवस्थापक है। क्योंकि हम देखते हैं दिन के समय ही लगभग समस्त संसार अपने कार्यों में निरत होता है। भगवान भास्कर की ऊर्जा से ऊर्जान्वित होकर सभी लोग अपने निज कृत्यों में प्रवर्तित होते हैं और यह सभी संभव हो पाता है भगवान भास्कर की ऊर्जा से। इसीलिए कहा गया है कि वे सभी व्यवहारों के क्या है, सूत्रधार हैं। आगे कहा कि इनश्च दिनस्य, वे दिन के क्या है, इन हैं। इन अर्थात स्वामी, प्रभु। वे भगवान भास्कर के, भगवान भास्कर क्या है, दिन के स्वामी हैं। अयमेव अहोरात्रम जनयति, वे अहोरात्र के जनक है। भगवान भास्कर को ही अहोरात्र का जनक माना गया है। अहोरात्र का अर्थ है दिन और रात्रि में, दिन और रात्रि भगवान भास्कर के कारण ही संभव हो पाती है। अयमेव वत्सरम द्वादशसु भागेषु विभनक्ति, ये भगवान भास्कर ही वत्सर यानी वर्ष को द्वादश भागों में, बारह भागों में विभाजित करते हैं। बारह भाग यानी बारह महीनों में विभाजित करते हैं। और अयमेव कारणम षण्णाम ऋतूनाम, इन्हें ही छह ऋतुओं का कारण माना गया है, जो वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, हेमंत, शिशिर और शरद आदि छह ऋतु हैं। इन छह ऋतुओं के इनको कारण माना गया है। इस प्रथम पद्य में जो विशेष पद आए थे, आइए उन पदार्थों का हम परिचय प्राप्त करते हैं। प्रथम पद है मरीचि मालिनः। मरीचि नाम अर्थात रश्मि नाम माला, मरीचि नाम माला, मरीचि माला। मरीचि माला अस्य अस्तीति मरीचि माला, मरीचि माली। अतः इनी ठनो इस सूत्र से यहाँ पर इनी प्रत्यय होकर मरीचि माली यह शब्द निष्पन्न होता है। अग्रिम पद है खेचर चक्रस्य। खे आकाशे चरन्तीति खेचराः तारा समूहा, तेषां खेचराणां चक्रम खेचर चक्रम। अत्र षष्ठी तत्पुरुष समासः वर्तते। आखंडलः आखंडयति भेदयति पर्वतान् इति आखंडलः इंद्रः। यहाँ पर पूर्व दिशा के स्वामी इंद्र, पश्चिम दिशा के वरुण, उत्तर दिशा के कुबेर और दक्षिण दिशा के यमराज को स्वामी माना गया है। तो पूर्व दिशा का स्वामी इंद्र को माना गया है, इसलिए आखंडल दिशा यह शब्द प्रयोग किया गया है। कोकह शब्द यह चक्रवाक अर्थ में प्रयोग किया गया है और रोलंब शब्द का अर्थ है भ्रमर और कदम्ब शब्द का अर्थ है समूह। इनह यह शब्द जो है प्रभु के अर्थ में, स्वामी के अर्थ में, इनह सूर्ये प्रभौ इत्यमरः, यह इस प्रकार से शब्दकोश है। तो इस पद्य को, इस प्रथम पाठ को हम यही विराम देते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।